हाँ तो बच्चों, जैसा कि मैंने वादा किया था आप लोगों से, कमेंट में आप लोगों ने इतनी बार मुझसे बोला है कि कुछ और भी लाइए मैथ्स के अलावा, तो अब आज से मैंने ये भी शुरू कर दिया है करंट अफेयर्स का। और पहला ही टॉपिक ऐसा धांसू पूछ दे ढूंढा है दोस्तों कि एक या दो बार तो ये आए, एक या दो क्वेश्चन तो इसमें से आएंगे ही आएंगे, ठीक है। तो देर ना करते हुए हम चलते हैं अपने टॉपिक पे। ये है नोबेल प्राइज़ 2020, 2020 में नोबेल प्राइजेस जो दिए गए हैं, ठीक है। इसमें थोड़ा सा बहुत ही करंट है, थोड़ा सा आपको ध्यान भी देना होगा, ठीक है। तो पहला प्राइज़ है हमारा मेडिसिन के लिए, ठीक है। हेपेटाइटिस के लिए जो वैक्सीन बनाई है तीन लोगों ने मिलके, तो वो है H J Alter, M Houghton and M Rice. इसकी ट्रिक क्या है, आपको मेडिसिन के लिए आपको याद रखना है A H R, A H R, Alter, Houghton and Rice, Alter, Houghton, Rice. क्योंकि आप खुशकिस्मत होगी आपको ऑब्जेक्टिव टाइप मिल रहे हैं, तो आपको इतना तो ध्यान रखना ही पड़ेगा। ज़्यादा नहीं है दोस्तों, छः ही हैं, ठीक है। फिजिक्स के लिए किसको मिला है? पेनरोज, आर गेंजल, आर गेज। तो ये आपको याद रखना है P G G, P G G, physics से पी जी जी, ठीक है। मेडिसिन का A H M, A H R, sorry. फिर आगे चलिए केमिस्ट्री। केमिस्ट्री के लिए आप सी से केमिस्ट्री होती है, सी से यहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। एक अजीब सा वर्ड है वैसे, शार्प एंड शेयर भी कहते हैं इसे, कारपेंटियर भी कह सकते हो, ठीक है। कारपेंटियर के साथ डोंडा आपको मिल जाएगा ऑप्शन में, बहुत ईजी है ये। सी और सी से आप रिलेट करोगे, यहाँ पी और पी से रिलेट करोगे, ठीक है। यहाँ लिटरेचर एल और लुइस ग्लक, ठीक है, बहुत ईजी है बच्चों। पीस के लिए किसी इंसान को नहीं दिया गया है। वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, जो पेंडेमिक हुआ कोरोना, उसमें लोगों के पास जिनके खाना नहीं था उन पे खाना पहुंचाने की एक मुहिम शुरू करी थी, प्रोग्राम शुरू किया था डब्ल्यू एच ओ ने, तो उस प्रोग्राम को दिया गया वर्ल्ड फूड प्रोग्राम, ठीक है। इकोनॉमिक्स यानी अर्थशास्त्र में किसको मिला है? इकोनॉमिक्स का आपको थोड़ा सा देखना पड़ेगा, P R Milgrom and R B Wilson, Milgrom Wilson, ठीक है। एम डब्ल्यू इसका है एम डब्ल्यू। तो एक बार दोहरा लीजिए, मेडिसिन का ए एच आर, फिजिक्स का पी जी जी यानी पेनरोज गेंजल गेज, और केमिस्ट्री का सी डी यानी कि Carpentier and Doudna, and literature का क्या है, लुइस ग्लक। ये तो बहुत इजी है, एल एल रिलेट कर लोगे। पीस प्राइज मिला है, किसी इंसान को नहीं मिला है, वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को मिला है। इकोनॉमिक्स का मिला है P R Milgrom and R B Wilson यानी एम डब्ल्यू को, ठीक है बच्चों। इस तरह से मैं आपको वही क्वेश्चन दूंगा जो आपको एक साथ बहुत जल्दी नहीं मिलेंगे और जो आ, आने की पूरी, पूरी संभावना होगी, ठीक है। क्योंकि मैं मैथ्स का टीचर हूँ और रीजनिंग का हो। तो मैं करंट अफेयर्स वही देना चाह रहा हूँ क्योंकि लोग नहीं दे रहे हैं, उन चीज़ों को मैं आपको दूंगा। आप मेरी आपसे प्रार्थना है कि आप दूसरे भी चैनल जो अपना पढ़ते रहते हो करंट अफेयर्स के लिए, वो भी अपना पढ़ते रहिए, ठीक है। और इस चैनल पे जो आपको करंट अफेयर मिलेगा वो आपको धांसू और हंड्रेड परसेंट आने वाला ही मिलेगा। पहला टॉपिक पसंद आया हो तो दबा के लाइक और शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों, अगर ये टॉपिक पसंद आया हो, ठीक है। इसमें कोई कहानी वहानी बनाने की ज़रूरत नहीं है, छः प्राइजेज हैं, मार लो रट्टा, दो तीन बार पढ़ लेना, हो जाएगा। ऑल the best, जय हिंद दोस्तों।